नमस्कार, खबर फास्ट पर न्यूज अपडेट में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ प्रीति सिमार। बुलेटिन की शुरुआत करते हैं, रुक करते हैं खबरों की ओर। हरियाणा के kurukshetra में प्रदेश सरकार की ओर से उत्कृष्ट काम करने वाले शिक्षकों को सम्मानित किया गया। इस कार्यक्रम का आयोजन पंचकुला में हुआ और जिसमें प्रदेश के कई शिक्षकों को राज्यपाल ने सम्मानित किया। इसी कड़ी में kurukshetra से sunita Ahuja को सम्मानित किया गया। तो वहीं sunita Ahuja ने कहा कि उन्होंने किसी अवार्ड के लिए स्कूल में काम नहीं किया है, बल्कि बच्चों के उज्जवल भविष्य के लिए उन्होंने शाहबाद ब्लॉक के माजरी कला गांव के सरकारी स्कूल को विभिन्न संस्थाओं के सहयोग से चमकाया है।
शिक्षक सम्मान समारोह का आयोजन शिक्षक दिवस के अवसर पर किया गया और इस अवसर पर kurukshetra की शिक्षिका हैं sunita Ahuja, उनको विशेष रूप से सम्मानित किया गया है। कहेंगे आज आपको शिक्षक अवार्ड के रूप में नवाजा गया है महामहिम राज्यपाल द्वारा।
बहुत गर्व का अनुभव हो रहा है कि माननीय राज्यपाल जी से हमें ये पुरस्कार मिला।
जी।
राज्य स्तर का ये पुरस्कार लगभग 50 अध्यापकों को वर्ष 2021 के लिए मिला। अपने आप में बड़ा ही गौरवमय ऐतिहासिक पल कहूँगी मैं मेरे लिए।
हम्म,
मेरी शिक्षा कैरियर में सबसे खूबसूरत अनफॉरगेटेबल डे आज।
जी। तो किस स्कूल में आप कार्यरत रहीं और किस किस कार्य के लिए आपको इस अवार्ड से नवाजा गया है?
सर मैं अभी पहले मैं government girls senior secondary school Thanesar में पोस्टेड थी एज संस्कृत टीचर और सितंबर 2017 में मेरा प्रमोशन हुआ ESHM के पद पर, एलिमेंट्री स्कूल हेडमिस्ट्रेस।
जी। हम्म,
तो मैंने GMS माजरी कला में ज्वाइन किया। मेरे घर से वो लगभग 30 किलोमीटर दूर है। शुरू में लगा कि इतनी दूर जाना कैसे हो पाएगा, लेकिन फैमिली ने इतना कोऑपरेशन किया कि गाड़ी, पर्सनल गाड़ी लेके दी कि नहीं आपको बस में जाओगे तो स्कूल में कार्य ठीक प्रकार से नहीं रहता, आने जाने में ही हम लोग रह जाते हैं।
जी।
तो पहले तो सच बताऊं, शुरू में जब मैंने माजरी गई तो डायरेक्टर ऑफिस के चक्कर लगाए कि इतनी दूर मुझे भेज दिया आपने लिंक रोड पे, सर मैं कैसे जाऊंगी। वो कहने लगे मैडम जो हमारे पास बेस्ट स्टेशन था हमने आपको वो दिया, कोई बात नहीं, आप कुछ समय अपनी वहाँ सेवाएं दो, उसके बाद जब भी ऑनलाइन पोर्टल के माध्यम से ट्रांसफ़र होगी तो आपको वहाँ से ऑप्शंस दी जाएंगी और आप फिर अपने मनपसंद स्टेशंस को फिल करके ट्रांसफ़र ले सकते हैं।
ट्रांसफर कर जी। हम्म।
तो 2017 में चलिए मैंने जाना शुरू किया। 26 जनवरी का जो 2018 का पहला हमारा प्रोग्राम रहा गांव में, स्टाफ से मैंने पूछा कि आसपास कौन से ऐसे मोजिज़ लोग हैं जिनको हम इनवाइट करें और जो हमारे स्कूल की प्रोग्रेस में हमारी मदद करें।
हम्म।
तो गांव के कुछ गणमान्य व्यक्तियों को हमने स्कूल में आमंत्रित किया और उनसे रिक्वेस्ट किया कि देखिए स्कूल की हालत बहुत खस्ता है, तो ऐसे में बच्चे भी सुचारू रूप से पढ़ाई नहीं कर पाएंगे और स्टाफ को भी थोड़ी परेशानी का सामना करना पड़ता है।
जी। जी।
हम मिलकर कोशिश करेंगे कि हम सबसे पहले हमारे स्कूल की व्यवस्था को ठीक करें।
जी।
तो हमने उनसे बात की कि एक सोलर पैनल लगवाया जाए।
हम्म।
तब गांव वालों के सहयोग से, स्टाफ के माध्यम से और मैंने स्वयं डोनेट करके जो है स्कूल में सोलर पैनल लगवाया, जिससे हमारे सभी कमरों में एक दो पंखे चलने।
अकेले चले थे मंजिल को, लेकिन मंजिल तक पहुंचते पहुंचते पीछे काफिला हो चला। ऐसे ही कहानी, एक सच्चाई वाली कहानी sunita Ahuja की है, जो कि माजरी कलां गांव में जब गई, पहुंची वहां तो कोई सभी सुविधाओं का अभाव था, टोटा वहां सुविधाओं का था। लेकिन जब 31 अगस्त 2022 को इनकी ट्रांसफ़र हुई तो वहाँ सर्व सुविधा संपन्न वो माजरी का स्कूल था। तो ऐसी ही इस उपलब्धि के लिए sunita Ahuja को आज राज्यपाल अवार्ड से, प्रदेश स्तरीय अवार्ड से सम्मानित किया गया है। इनसे हमने आपसे बातचीत करवाई। kurukshetra से देवीलाल बारना, khabar fast.